नमस्कार, welcome you all once again. जैसा कि आप सभी को पता है, क्या पता है कि हमने B.sc part first के लिए यूनिट सेकंड शुरू की है stereochemistry of organic compound, जिसमें हम अभी तक 16 लेक्चर्स कंप्लीट कर चुके हैं। हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, ऑलमोस्ट चैप्टर ख़त्म होने वाला है। मेन मेन जो पार्ट था वो हमने पढ़ लिया है। प्रकाशिक समावयवता को हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर लिया, इतने सारे लेक्चर दे दिए प्रकाशिक समावयवता को। अब बारी है हमारी ज्यामितीय समावयवता को समझने की। ये दोनों ही किसके अंतर्गत आते हैं? विन्यासी समावयवता के। विन्यासी समावयवता, विन्यासी संरूपण, दो तरह के संरूपण थे ना, एक विन्यासी थे और दो तरह की समावयवता थी, सॉरी विन्यासी समावयवता और एक थी संरूपण समावयवता। विन्यासी समावयवता और संरूपण समावयवता। जो हमारे विन्यासी समावयवता थी वो किसमें, दो पार्ट्स में डिवाइडेड थी, एक प्रकाशिक समावयवता और दूसरी थी ज्यामितीय समावयवता। तो प्रकाशिक समावयवता में हम डिटेल में बहुत सारा पढ़ चुके हैं, ठीक है, सब कुछ पढ़ लिया हमने। कायरल सेंटर होना चाहिए, कोई सिमेट्री एलिमेंट्स नहीं होना चाहिए, आरएस निकालना सीख लिया, और हमने ये भी देख लिया कि हम मॉलिक्यूल्स को कैसे कंपेयर करेंगे, डायस्टीरियो आइसोमर्स को हम कैसे आइसोलेट करेंगे, इरिथ्रोथ्रियो नोमेनक्लेचर सीखा हम लोगों ने। और हमने ये भी देखा कि बहुत से ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जिनमें कायरल सेंटर नहीं होता है लेकिन फिर भी वो कायरल होते हैं। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स भी देखे थे जिसमें हमने बाइफिनाइल और एलीन देखे थे, और बाइफिनाइल और एलीन में आरएस निकालना सीखा था, ठीक है। आज हम हमारा शुरू करने वाले हैं ज्यामितीय समावयवता। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा ज्यामितीय समावयवता में, तो अब इसको पढ़ेंगे हम डिटेल में। जो हम शुरू करने वाले हैं आज वो है ज्यामितीय समावयवता, जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। ज्यामितीय समावयवता, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म जानते हैं, पढ़ चुके हैं हम पहले ही, इंट्रोडक्शन हमने देख चुके हैं ज्यामितीय समावयवता क्या होती है। तो हमने बताया था ये दो टाइप, ये जो ज्यामितीय समावयवता होगी इसमें हम दो टाइप में स्टडी करेंगे, ज्यामितीय समावयवता को दो टाइप में स्टडी करेंगे। एक तो होगा सिस ट्रांस, जब हम मॉलिक्यूल को सिस और ट्रांस में क्लासीफाई करेंगे, और दूसरा होगा ईजेड, ठीक है। दो, दो पार्ट्स में स्टडी करेंगे, एक तो सिस ट्रांस में, जब हम मॉलिक्यूल को सिस और ट्रांस कहेंगे, जब ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित करेगा मॉलिक्यूल तो उसको हम या तो सिस कहेंगे या तो ट्रांस में क्लासीफाई करेंगे। और दूसरा हम ई और जेड, जहाँ पर सिस ट्रांस में नहीं क्लासीफाई कर सकते, जहाँ पर सिस ट्रांस फेल हो जाता है, वहाँ हम क्या यूज़ करते हैं, वहाँ हम ई जेड यूज़ करते हैं। फिर हम उनको सिस और ट्रांस नहीं, क्या बोलते हैं हम, ई और जेड बोलते हैं। तो इन्हीं को हमें पढ़ना है, ठीक है। आज हम इसे ख़त्म कर देंगे, इसके बाद हमारी केवल एक रह जाएगी संरूपण समावयवता, वो भी जल्द ही खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहली बात, ज्यामितीय समावयवता कहाँ पर देखी जाएगी, ज्यामितीय समावयवता कौन से मॉलिक्यूल प्रदर्शित करेंगे? तो जब हमने ज्यामितीय समावयवता देखी थी तो हमने बताया था ये ऐसे मॉलिक्यूल्स में पाई जाएगी, ऐसे यौगिकों में पाई जाएगी जिनमें प्रतिबंधित घूर्णन होता है। जिनमें क्या होता है? प्रतिबंधित घूर्णन, यानी कि फ्री रोटेशन अलाउड नहीं होता। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह ऐसे यौगिकों में, यह ऐसे यौगिकों में पाई जाती है जिनमें जिनमें प्रतिबंधित प्रतिबंधित घूर्णन होता है। जिनमें क्या होता है? घूर्णन होता है, वो भी कैसा? प्रतिबंधित, यानी रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन, यानी मॉलिक्यूल फ्रीली रोटेट नहीं कर सकता, रोटेशंस अलाउड नहीं है। और रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन दो ही तरीके से हो सकती हैं, या तो कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो, या तो डबल बॉन्ड उपस्थित हो दो कार्बन्स के बीच में, कार्बन है, कार्बन नाइट्रोजन है, कुछ भी हो, उसके बीच में या तो डबल बॉन्ड उपस्थित हो, या तो फिर वो चक्रीय अवस्था में हो, साइक्लिक स्टेट में हो, है ना। तो प्रतिबंधित घूर्णन तभी हो सकता है या तो डबल बॉन्ड हो, या तो फिर दूसरा क्या हो, चक्रीय अवस्था हो, ठीक है, चक्रीय संरचना हो उसकी। तो क्या होगा फिर आगे, इसी रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन की वजह से, यानी कि प्रतिबंधित घूर्णन के कारण के कारण उपस्थित समूह उपस्थित समूह विभिन्न सापेक्ष स्थितियां, विभिन्न सापेक्ष स्थितियां ग्रहण कर ले, क्या करेंगे, विभिन्न सापेक्ष स्थितियों को ग्रहण कर लेते हैं, है ना। और इन्हीं स्थितियों की वजह से किसका निर्माण होता है, ज्यामितीय समावयवता को जन्म देते हैं, यानी ज्यामितीय समावयवता का निर्माण होता है। तो विभिन्न सापेक्ष स्थितियां ग्रहण कर ज्यामितीय समावयवता उत्पन्न होती है, ठीक है। किसकी वजह से? जब मॉलिक्यूल के अंदर प्रतिबंधित घूर्णन हो, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन हो, यानी कि फ्री रोटेशन अलाउड नहीं हो, तो जो कार्बन होगा या जो भी एटम होगा उस पर जो उपस्थित समूह होंगे वो अलग-अलग स्थितियां ग्रहण कर लेंगे, एक दूसरे के सापेक्ष कुछ ना कुछ अरेंजमेंट बना लेंगे। और वहाँ पर किसका जन्म होता है? वहाँ पर जन्म होता है ज्यामितीय समावयवता का। किसका? ज्यामितीय समावयवता का।
नोट, चलते हैं आगे। तो कहने का मतलब क्या है, मान लो ये कार्बन है, ये एक कार्बन है, ये एक कार्बन, ये एक कार्बन, अभी इनके बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है। यहाँ पर ये कार्बन है, ये भी एक कार्बन है, बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है। सिंगल बॉन्ड की वजह से ये घूर्णन कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं ना। लेकिन जैसे ही यहाँ एक और बॉन्ड बन जाएगा, एक और बॉन्ड बन जाएगा, डबल बॉन्ड, तो फिर यहाँ पर रोटेशन अलाउड नहीं होंगे। क्या होंगे, दोनों कार्बन एक दूसरे से बंध जाएंगे, अच्छे से बंध जाएंगे, जिसकी वजह से इन कार्बन पर जो ग्रुप उपस्थित होंगे वो कोई ना कोई स्थितियाँ ग्रहण कर लेंगे, है ना। और उन्हीं स्थितियों की वजह से किसका जन्म होता है, ज्यामितीय समावयवता का जन्म होता है। और ऐसे यौगिक क्या कहलाते हैं, ज्यामितीय समावयव कहलाते हैं, है ना। तो क्या होगा, जब हम देखते हैं कि अगर प्रतिबंधित घूर्णन भी है और अगर सेम समूह एक साइड पर है तो क्या होते हैं, उसको सिस बोलते हैं, और अगर सेम समूह अपोजिट साइड पर है तो उसे क्या बोलते हैं हम, ट्रांस बोलते हैं, है ना। तो एक तो होता है हमारे सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म और एक होगा E Z isomerism. E Z और सिस ट्रांस सेम ही है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। कुछ मॉलिक्यूल को, मॉलिक्यूल्स को हम सिस ट्रांस में क्लासीफाई नहीं कर सकते, तो वहाँ पर हम ई जेड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये कैसे होगी ज्यामितीय समावयवता को हम एक पार्ट, एक तो पढ़ेंगे हम सिस ट्रांस समावयवता, सिस ट्रांस समावयवता ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म का ही पार्ट है कौन, सिस ट्रांस। जब हम मॉलिक्यूल को सिस और ट्रांस में क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। तो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म के लिए क्या होना चाहिए, पहली कंडीशन तो ये है कि कार्बन, पहली कंडीशन क्या है कि प्रतिबंधित, प्रतिबंधित घूर्णन होना चाहिए। यानी कि अगर मॉलिक्यूल को सिस ट्रांस बनना है, सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो करनी है, तो उसके अंदर पहले कंडीशन तो ये है कि उसके अंदर क्या होना चाहिए, प्रतिबंधित घूर्णन होना चाहिए। कैसे होगा प्रतिबंधित घूर्णन, तो क्या लिख सकते हैं हम, अर्थात द्विबंध या चक्रीय संरचना उपस्थित होनी चाहिए, उपस्थित होनी चाहिए। यानी कि प्रतिबंधित घूर्णन तभी हो पाएगा, यहाँ तो मॉलिक्यूल रिजिड हो, चक्रीय हो, चक्रीय संरचना जो होती है वहाँ पर बॉन्ड घूम नहीं सकते, क्योंकि वो क्या होता है, रिजिड स्ट्रक्चर होता है, दृढ़ स्ट्रक्चर होता है, वहाँ पर बॉन्ड की रोटेशन अलाउड नहीं होती। दूसरा, अगर हम क्या लगा दें, द्विबंध लगा दें, तो वहाँ पर भी सिस ट्रांस आसानी से हम बता सकते हैं। तो या तो चक्रीय संरचना उपस्थित होनी चाहिए या तो फिर डबल बॉन्ड उपस्थित होना चाहिए, और इनसे क्या होता है, प्रतिबंधित घूर्णन होना चाहिए। पहली कंडीशन तो यही है, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या है, दूसरी कंडीशन है, ये हमारी पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है, कि एक ही कार्बन परमाणु पर, एक ही कार्बन परमाणु पर समान समूह उपस्थित नहीं होने चाहिए, उपस्थित नहीं होने चाहिए। ठीक है, यानी कि पहला तो कंडीशन है कि प्रतिबंधित घूर्णन होना चाहिए, मतलब डबल बॉन्ड होना चाहिए या फिर साइक्लिक स्ट्रक्चर होना चाहिए। ठीक है, साइक्लिक स्ट्रक्चर को हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले डबल बॉन्ड वाले डिस्कस करेंगे। तो या तो प्रतिबंधित घूर्णन होना चाहिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए, या तो फिर साइक्लिक स्ट्रक्चर होना चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है कि एक ही कार्बन परमाणु, डबल बॉन्ड तो बना लिया, अब क्या है, सेम ग्रुप नहीं होने चाहिए। मान लो ऐसे लगा दिया C S three C S three, तो क्या हो गया, एक ही कार्बन परमाणु पर दोनों सेम ग्रुप हैं, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, दोनों C S three C S three हैं, तो ऐसी कंडीशन में ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को प्रदर्शित नहीं करेंगे, ऐसी कंडीशन में ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को प्रदर्शित नहीं करेंगे। तो होना क्या चाहिए, एक ही कार्बन परमाणु पर सेम ग्रुप उपस्थित नहीं होने चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन फॉलो हो रही हैं, डबल बॉन्ड भी है और सेम ग्रुप नहीं है एक ही कार्बन परमाणु पर, तो क्या होगा, तो मैं इसको मिटा दूं, नहीं होने चाहिए। यदि यदि ये दोनों स्थितियां उपस्थित हैं तो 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 अलग-अलग कार्बन परमाणु पर समान समूह यदि एक और हैं, एक और हैं तो उसे, तो उसे क्या कहेंगे, तो उसे सिस, और यदि विपरीत ओर हैं तो उसे ट्रांस कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं, ट्रांस कहते हैं। यानी कि अगर ये दोनों कंडीशन है, यानी कि ऐसा है मॉलिक्यूल कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है और एक ही कार्बन पर सेम समूह उपस्थित नहीं है, यानी कि यहाँ पर है ए, ये है बी, ये सी, ये डी है, तो इसका मतलब ए बी के बराबर हो सकता है, सी डी के बराबर हो सकता है। ये दोनों ए और बी सेम हो सकते हैं, सी और डी सेम हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये अलग-अलग कार्बन परमाणु पर हैं। अलग-अलग कार्बन परमाणु पर समान ग्रुप हो सकते हैं, लेकिन एक ही कार्बन परमाणु पर समान ग्रुप नहीं होने चाहिए। यानी कि ये तो हो सकता है ए बी के बराबर हो, सी डी के बराबर हो, या फिर ए किसके बराबर हो, सी के बराबर हो, या तो फिर डी बी के बराबर हो, ये पॉसिबल है।
ये पॉसिबल है, ऐसा होना चाहिए। ए बी के बराबर हो सकता है, ये दोनों सेम हो सकते हैं, या फिर ये दोनों सेम हो सकते हैं, ये दोनों सेम हो सकते हैं, ये दोनों सेम हो सकते हैं, क्योंकि अलग अलग कार्बन परमाणु पर है, है ना। ये दोनों भी सेम हो सकते हैं, ये दोनों आपस में सेम हो सकते हैं, है ना। लेकिन, लेकिन बट बी सी के बराबर नहीं होना चाहिए, यानी बी और सी सेम नहीं होने चाहिए, ए और डी सेम नहीं होने चाहिए, ये क्या हुआ, ये सेम नहीं होने चाहिए। तो ये कंडीशन अगर फॉलो हो रही है तो, तो सिस और ट्रांस हम उसको बोलेंगे, अदरवाइज सिस और ट्रांस नहीं बोलेंगे। यानी ये दोनों सेम हो सकते हैं, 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 लेकिन ये दोनों आपस में सेम नहीं होने चाहिए, ये दोनों आपस में सेम नहीं होने चाहिए, तभी सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म फॉलो होगी। पहले इतना उतारिए, फिर एग्जाम्पल से समझते हैं और अच्छे से। हो गया, आगे चलते हैं, एग्जाम्पल से देखेंगे। बस इतना ध्यान रखिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए और सेम कार्बन परमाणु पर, यानी एक ही कार्बन परमाणु पर एक जैसे ग्रुप नहीं होने चाहिए। जो अपोजिट अपोजिट कार्बन परमाणु हैं अलग-अलग, उन पर सेम ग्रुप हो सकते हैं, लेकिन एक ही कार्बन परमाणु पर दोनों ग्रुप सेम नहीं होने चाहिए। अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर वहाँ ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं होगी, है ना। तो अगर ये कंडीशंस फॉलो हो रही हैं तो अगर सेम साइड पर ग्रुप होंगे तो सिस और अपोजिट साइड पर होंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे, तो हम उसको बोलेंगे ट्रांस, ठीक है। यानी ऐसा होना चाहिए, सी डबल बॉन्ड सी, ठीक है, यहाँ पर एच है तो यहाँ एच नहीं होना चाहिए, ये एच हो सकता है। यहाँ पर अगर सी एच थ्री है तो ये वाला सी एच थ्री हो सकता है, क्योंकि अब सेम ग्रुप है लेकिन अलग-अलग कार्बन परमाणु पर, ये दोनों क्या है, अपोजिट कार्बन परमाणु पर है, लेकिन एक ही कार्बन पर दोनों ग्रुप सेम नहीं है। तो अब हम इसे सिस या ट्रांस में क्लासीफाई कर सकते हैं। सारी कंडीशन फॉलो हो रही है, डबल बॉन्ड है, प्रतिबंधित घूर्णन है, है ना, एक ही कार्बन परमाणु पर, एक ही कार्बन परमाणु पर सेम ग्रुप नहीं है, एक ही कार्बन परमाणु पर सेम ग्रुप नहीं है, दूसरी कंडीशन भी फॉलो हो रही है। तो अब हम क्या करेंगे, तो अब हम इनको सिस और ट्रांस देंगे। अगर समान ग्रुप सेम साइड होंगे तो उसे बोलेंगे सिस, यानी कि यहाँ पर हम देख सकते हैं C S three, C S three एक साइड में है, तो ये क्या कहलाएगा, सिस। और ये क्या है, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है, तो इसका नाम क्या होगा, सिस टू ब्यूटीन। क्या है ये, सिस टू ब्यूटीन है, ठीक है, ये सिस टू ब्यूटीन है। और अगर ऐसी कंडीशन हो H H, यहाँ पर क्या है? सी एस थ्री, यहाँ पर सी एस थ्री है, ठीक है। अभी भी डबल बॉन्ड है, प्रतिबंधित घूर्णन है, पहली कंडीशन फॉलो। एक ही कार्बन परमाणु पर सेम ग्रुप नहीं है, दूसरी कंडीशन भी फॉलो। और अगर हम देखें तो सेम ग्रुप क्या है? अपोजिट। सेम ग्रुप क्या है? अपोजिट। तो क्या कहेंगे इसे? जब सेम ग्रुप विपरीत ओर हो तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे कहेंगे हम ट्रांस। और ये भी क्या है? ब्यूटीन ही है, तो ट्रांस टू ब्यूटीन। तो इस तरह से हम मॉलिक्यूल्स को सिस और ट्रांस में क्लासिफाई करते हैं, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगर ऐसा हो, ये C L C L H H, तो हमको दिख रहा है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, एक कार्बन परमाणु पर सेम ग्रुप नहीं है, तो अब हम इसको सिस ट्रांस कह सकते हैं। तो देख सकते हैं हम सेम ग्रुप अपोजिट है, सेम ग्रुप अपोजिट है, तो ये कहलाएगा ट्रांस, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो C L C L H H, अब तो सेम ग्रुप क्या है? सेम साइड है, तो इसे क्या बोलेंगे? सिस, है ना। नोट कीजिए, ठीक है, नोट कीजिए। ऐसे इसका भी नाम दे सकते हैं। ये क्या है? ट्रांस। क्या होगा? वन टू, दो ही कार्बन है तो हम लिख सकते हैं इसको वन टू डाई क्लोरो इथिलीन है ये, है ना। ऐसे ये क्या है? Cis one two di chloro ethylene है, ये इथिलीन है, ठीक है। और एग्जाम्पल्स भी देख सकते हैं हम। अगर हमने ये ले लें, ये तो आप लोगों ने देखा होगा, ये क्या है ये भाई, यहाँ पर भी क्या है, एक ही कार्बन पर दो सेम ग्रुप नहीं है, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, तो हम इसको सिस ट्रांस बोल सकते हैं। सेम ग्रुप एक साइड है, सेम ग्रुप एक साइड है, तो इसका नाम क्या होगा? सिस। और ये कौन सा एसिड है, अगर सुना हो इसका नाम तो मेलेइक एसिड है। क्या है? मेलेइक एसिड, मेलेइक एसिड है। ऐसे इसका अगर ये दोनों C O O H group trans पर लगे हों, सी ओ ओ एच ग्रुप कहाँ हो? अपोजिट हो, ठीक है, तो ये कौन सी है? C O H group opposite है, एच एच अपोजिट है, तो ये क्या कहलाएगा? ट्रांस। तो ये तो सिस मेलेइक एसिड था, लेकिन ये ट्रांस मेलेइक एसिड नहीं हो जाएगा। जब C O O H same side होते हैं तब तो होता है मेलेइक एसिड, और जब ट्रांस पर हो जाते हैं तो ये होता है फ्यूमेरिक एसिड। ये कौन सा होगा? फ्यूमेरिक एसिड, फ्यूमेरिक अम्ल। ये तो मेलेइक अम्ल है और ये फ्यूमेरिक अम्ल है, ठीक है। इनके नाम डिफरेंट होते हैं। अगर C O O H same side हो, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो, C O H C O H same side हो, तो ये होता है मेलेइक एसिड, और अगर ट्रांस हो तो इसको बोलते हैं फ्यूमेरिक एसिड, ठीक है। तो इस तरह से हम इनका सिस और ट्रांस में क्लासीफाई कर सकते हैं। कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे आइसोक्रोटोनिक और क्रोटोनिक अम्ल, यहाँ देख लेते हैं।
ऐसा दे रखा हो अगर, यहाँ पर हमको दिख रहा है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, ठीक है भाई, एक ही कार्बन पर दोनों ग्रुप सेम नहीं है, एक ही कार्बन पर दोनों ग्रुप सेम नहीं है, ठीक है। इसका मतलब अब हम इसको सिस ट्रांस क्लासीफाई कर सकते हैं, है ना, सिस ट्रांस क्लासीफाई कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, इसको सिस बोलेंगे या ट्रांस? तो यहाँ पर देखें हाइड्रोजन हाइड्रोजन दोनों एक जैसे हैं, सेम ग्रुप कहाँ है, एक ही साइड पर है, सेम ग्रुप कहाँ है, एक ही साइड पर है, तो एक ही साइड पर है तो इसको क्या बोलेंगे हम, सिस बोलेंगे, है ना, क्या बोलेंगे, सिस बोलेंगे। और दूसरा हम इसको भी देख सकते हैं कि हाइड्रोजन के अलावा अगर कोई दूसरा फंक्शनल ग्रुप है वो कहाँ हो, सेम साइड हो, तो इसको क्या बोलते हैं, सिस बोलते हैं, है ना। तो जो दोनों फंक्शनल ग्रुप थे, एक एल्काइल एस यू एच, ये भी एक सेम साइड पर है तो इसको बोलेंगे सिस। और यहाँ पर अगर हाइड्रोजन से देखना चाहो तो दोनों हाइड्रोजन सेम है, सेम ग्रुप है, तो ये क्या हो जाएगा, सिस हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब कि ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर सी एच थ्री है तो यहाँ पर भी सी एच थ्री होना चाहिए, ये ग्रुप डिफरेंट हो सकता है, है ना, ये वाला ग्रुप डिफरेंट हो सकता है, लेकिन कोई दो ग्रुप होने चाहिए जो सेम रहे, है ना। ऐसा नहीं कि आप चारों ग्रुप डिफरेंट लगा दो और फिर कहो कि उसमें सिस ट्रांस करें, तो फिर सिस ट्रांस नहीं कर पाएंगे ना, किसके आधार पर कहेंगे कौन सेम साइड है कौन अपोजिट साइड है ना, चारों ग्रुप को अलग नहीं कर सकते। लेकिन हाँ ये हो सकता है कि ये वाला ग्रुप तीन ग्रुप अलग अलग हो, यानी दो पर तो हाइड्रोजन हो, दो तो सेम हो, कम से कम कार्बन पर ऐसे तो कोई ग्रुप होने चाहिए जो सेम हो, तभी तो हम उसके आधार पर सिस और ट्रांस कहेंगे, और बाकी के ये दो डिफरेंट हो सकते हैं। तो ये है सिस आइसोक्रोटोनिक एसिड, क्या है, सिस आइसोक्रोटोनिक एसिड। ऐसे ही अगर हम इसको ट्रांस पर लगा दें, एच और एच, अभी भी ये दोनों तो डिफरेंट हैं, ठीक है, चलो इनसे तो नहीं बता सकते हम सिस ट्रांस, ठीक है, ये दोनों डिफरेंट है। अगर आप ऐसे सिंपल लैंग्वेज में लेना चाहें तो आप ऐसे कह सकते हो ये दोनों तो डिफरेंट है, इनसे तो नहीं बता सकते सिस ट्रांस है, सिस होगा या ट्रांस, लेकिन इनसे तो बता सकते हैं, सेम ग्रुप क्या थे, सेम साइड थे तो सिस। इन दोनों से नहीं बता सकते लेकिन इनसे तो बता सकते हैं, सेम ग्रुप कहाँ है, अपोजिट, तो ये क्या हो जाएगा, ट्रांस, ट्रांस, और इसको बोलते हैं क्रोटोनिक एसिड, क्रोटोनिक एसिड, ठीक है। तो ये कुछ सिस ट्रांस के एग्जाम्पल्स थे, नोट कीजिए जल्दी, नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। तो इसका मतलब अब आप सीख गए होंगे कि कब हम सिस बोलेंगे कब हम ट्रांस बोलेंगे, है ना। तो ज़रूरी नहीं कि सारे आ, दोनों कार्बन पर इधर सी एच थ्री लगा हुआ है तो उधर भी सी एच थ्री लगा हुआ हो, केवल कोई दो ग्रुप सेम होने चाहिए, है ना, ज़रूरी नहीं सारे सेम हो, कोई दो ग्रुप सेम होने चाहिए। अपोजिट कार्बन पर, यानी अलग-अलग कार्बन पर, अपोजिट कार्बन पर कोई दो ग्रुप सेम होने चाहिए, बस इतना है, बाकी के दो ग्रुप डिफरेंट हो सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन ये उठता है कि सिस ट्रांस तो चलो हम सीख गए बताना, लेकिन क्या कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होना जरूर, मतलब कार्बन और दूसरा कार्बन था, हमने क्या लिया था, कार्बन और कार्बन के बीच डबल बॉन्ड लिया था, तो क्या ऐसा हो सकता है कि एक तो कार्बन हो और वो डबल बॉन्ड से किसी और एटम से जुड़ा हो, कोई और एटम उपस्थित हो सकता है क्या, तब हम उसको सिस ट्रांस कह सकते हैं क्या? हाँ जी, जवाब है बिल्कुल हाँ, तब भी सिस ट्रांस हो सकता है। ज़रूरी नहीं कार्बन कार्बन के साथ डबल बॉन्ड हो, हो सकता है ऐसा हो सी डबल बॉन्ड एन हो, कार्बन के साथ कौन जुड़ा हो, नाइट्रोजन जुड़ा हो। अभी अगर ऐसा है तो इस पर ग्रुप लगाएंगे हम, तब इसको हम क्या कह सकते हैं, सिस ट्रांस कह सकते हैं, है ना। इसको सिस ट्रांस में क्लासीफाई कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि डबल बॉन्ड जो होगा वो कार्बन और कार्बन के बीच होगा, कोई और एटम भी उपस्थित हो सकता है। जैसे कुछ एग्जाम्पल देखते हैं हम, ठीक है। और ऐसा ही नहीं कि ज़रूरी हो कि एक कार्बन हो और एक नाइट्रोजन हो, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है। ये भी हो सकता है कि कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो, तब भी हम सिस ट्रांस बता सकते हैं। ये भी हो सकता है कि एक कार्बन ना हो, कार्बन की जगह कौन हो, नाइट्रोजन हो, तब भी हम सिस ट्रांस कर सकते हैं। और ऐसा हो सकता है कि दोनों ही कार्बन ना हो, दोनों क्या हो, नाइट्रोजन हो, तब भी हम सिस ट्रांस कर सकते हैं। तो ऐसा आप ज़बरदस्ती ज़रूरी लेकर मत चलना कि कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा तभी हम उसको सिस ट्रांस में बोलेंगे। अगर ऐसा कोई मॉलिक्यूल आ जाए तो आप उसमें सिस ट्रांस ना करो, ऐसा नहीं होता। अगर ऐसे भी मॉलिक्यूल रहे, अगर इसमें सिस ट्रांस की कंडीशन फॉलो हो रही है तो हम यहाँ पर भी सिस ट्रांस बताएंगे। अगर इसमें सिस ट्रांस की कंडीशन फॉलो हो रही है तो यहाँ पर भी हम सिस ट्रांस को बता सकते हैं ना। तो डबल बॉन्ड होना ज़रूरी है, एटम ज़रूरी नहीं है कि क्या है, कार्बन ही रहे या कार्बन की जगह नाइट्रोजन, कुछ भी हो सकते हैं। बस इंपॉर्टेंट किसकी है, इंपॉर्टेंस है डबल बॉन्ड की। डबल बॉन्ड होना चाहिए, यानी कि प्रतिबंधित घूर्णन होना चाहिए। बाकी एटम तो कोई भी हो हम सिस ट्रांस बता सकते हैं। प्रतिबंधित घूर्णन कंपल्शन है, ठीक है। तो जैसे कुछ हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे ये हो, ये दे रखा हो सी डबल बॉन्ड एन, ठीक है, यहाँ पर ग्रुप लगा हुआ है आर, यहाँ पर लगा हुआ है एच, यहाँ पर लगा हुआ है एच, और यहाँ पर नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं भाई, लोन पेयर होते हैं, है ना। नाइट्रोजन चार बॉन्ड तो नहीं बना सकता, आप कोई नाइट्रोजन से भी ग्रुप जोड़ दो आप तो महान हो, है ना। नाइट्रोजन चार बॉन्ड कहाँ बना सकता है, नाइट्रोजन तो कितने बॉन्ड बनाता है, तीन बॉन्ड बनाता है ना। चार बॉन्ड बनेंगे तो नाइट्रोजन क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाता है, है ना। चार बॉन्ड बनाते ही ये क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो चार बॉन्ड तो नहीं बनाएगा, तो इसके पास एक क्या है, लोन पेयर है। अब हमें बताना है क्या हम यहाँ पर सिस ट्रांस कर सकते हैं या नहीं। तो पहली कंडीशन होनी चाहिए प्रतिबंधित घूर्णन की, तो है प्रतिबंधित घूर्णन, डबल बॉन्ड लगा हुआ है तो प्रतिबंधित घूर्णन तो है, ठीक है। एक ही कार्बन पर सेम ग्रुप नहीं होना चाहिए, भाई ये भी फॉलो हो रहा है, सेम ग्रुप नहीं है। कार्बन क्या अगर नाइट्रोजन भी हो तो एक ही एटम पर सेम ग्रुप नहीं होने चाहिए। क्या सेम ग्रुप है? नहीं, एक तरफ तो हाइड्रोजन और दूसरी तरफ क्या है, लोन पेयर है, तो सेम तो है ही नहीं, है ना।
लेकिन अपोजिट वाले कार्बन पर कोई सेम ग्रुप होना चाहिए, है ना, कोई एक सेम ग्रुप होना चाहिए, कोई एक सेम ग्रुप होना चाहिए अपोजिट पे, जैसा कि अभी हमने देखा था क्रोटोनिक और आइसोक्रोटोनिक में अपोजिट वाले एटम पर कोई एक तो सेम ग्रुप होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये दोनों तो डिफरेंट हैं तो फिर हम बता नहीं पाएंगे और ये दोनों भी अलग हो जाएं तो फिर हम सिस ट्रांस नहीं बता पाएंगे। ये दोनों डिफरेंट चलेंगे लेकिन कोई एक ग्रुप तो ऐसा होना चाहिए जो सेम रहे। सिस ट्रांस के लिए कंडीशन इंपॉर्टेंट है, चाहे तो आप नोट करके लिख लीजिए कि अपोजिट कार्बन पर या अपोजिट परमाणुओं पर, ज़रूरी नहीं कार्बन हो, कोई भी परमाणु हो सकता है, तो अपोजिट परमाणुओं पर कम से कम एक ग्रुप सेम होना चाहिए। इंपॉर्टेंट करके आप नोट डाल के लिख लीजिए, ये कंडीशन भी मस्ट है, ठीक है। वहीं जहां आपने कंडीशन लिखी और वहां जगह बची हो तो वहां नोट कर लीजिए, चाहे तो यहाँ नोट कर लीजिए कि अपोजिट परमाणुओं पर यानी विपरीत परमाणुओं पर कम से कम एक सेम ग्रुप होना चाहिए सिस ट्रांस के लिए, ठीक है। अब हम बता देते हैं सिस, तो सेम ग्रुप है, ये सेम साइड है, तो ये क्या होगा, सिस। क्या होगा, सिस। और ये जो कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है, ये जो कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है, तो इसका मतलब ये जो भी मॉलिक्यूल बनेगा, अब नाम तो नहीं दे सकते क्योंकि आर ग्रुप नहीं पता हमको क्या है, तो ये जो भी मॉलिक्यूल बनेगा कैसा होगा, सिस होगा, है ना, कैसा होगा, सिस होगा। अगर ऐसा हो सी डबल बॉन्ड एन है, यहाँ लगा हो ओ एच ग्रुप, एक तरफ है हमारे पास कौन, लोन पेयर, और एक तरफ लगा हो हाइड्रोजन और एक तरफ लगा हो आर ग्रुप। अगर ऐसी कंडीशन हो तो क्या हम इसमें सिस ट्रांस दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं भाई। पहली कंडीशन देखते हैं, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन मौजूद है, है ना, और सेम एटम पर यानी एक ही कार्बन पर दोनों ग्रुप सेम नहीं है, एक ही नाइट्रोजन पर दोनों ग्रुप सेम नहीं है, है ना। और दूसरी कंडीशन, अब यहाँ पर देखो भाई, क्या अब हम इसे सिस ट्रांस कह सकते हैं? यहाँ पर तो हमने बताया कि कम से कम कोई एक ग्रुप सेम होना चाहिए सिस ट्रांस के लिए, ठीक है। क्या अब हम इसे सिस ट्रांस कह सकते हैं, बता सकते हैं क्या हम इसे सिस ट्रांस? जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर भी हम सिस ट्रांस बता सकते हैं, इसीलिए मैंने ये एग्जाम्पल लिया है यहाँ पर आपको बताने के लिए। अगर ऐसी कंडीशन भी रही तब भी हम सिस ट्रांस बता सकते हैं, तब भी हम सिस ट्रांस। अगर ऐसा मॉलिक्यूल हो, ठीक है, अगर ऐसा मॉलिक्यूल हो, यहाँ पर बाकी कंडीशंस तो फॉलो हो रही हैं लेकिन कोई भी ग्रुप सेम नहीं है, कोई भी ग्रुप सेम नहीं है, तो क्या अब हम इसको सिस ट्रांस कह सकते हैं? कह सकते हैं या नहीं? हाँ भाई, जवाब है हाँ, इसमें भी हम सिस ट्रांस कर सकते हैं। एक रिएक्शन होता है जिसको बोलते हैं हम बैकमैन रिएक्शन, वहाँ पर तो यही मॉलिक्यूल यही मॉलिक्यूल होता है और वहाँ पर ओ एच के एंटी ग्रुप में देखा जाता है, ओ एच के एंटी में। अगर ये ग्रुप ओ एच का क्या है, एंटी है, ओ एच के कहाँ पर है, ट्रांस पर है, है ना, और ये ग्रुप क्या है, ओ एच के सेम पर है, तो यहाँ पर हम ओ एच की रेस्पेक्ट में देखा जाता है। अगर ओ एच और हाइड्रोजन सेम साइड पर है तो इसको बोलेंगे हम सिस, ठीक है। और अगर अगर ऐसा हो ओ OH और H transfer हो और यहाँ पर कोई आर ग्रुप जुड़ा हो, यहाँ पर कोई आर ग्रुप जुड़ा हो, यहाँ पर लगे हो लोन पेयर, है ना, तो ऐसा हो अगर ओ OH और H transfer हो तो इसको बोलेंगे ट्रांस, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको ऐसा मॉलिक्यूल मिल जाए, इनको ऑक्सीम कहा जाता है। ये जो फंक्शनल ग्रुप है, ये जो फंक्शनल ग्रुप है, इसको क्या कहा जाता है, इसको ऑक्साइम कहा जाता है, oxime, O X I M E, oxime. क्या कहलाते हैं ये, ऑक्सीम कहलाते हैं। तो ऑक्सीम सिस और ट्रांस, ये आपको जब बैकमैन पढ़ोगे वहां पर काम में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, ओ एच और एच अगर सेम साइड पर है तो उसको बोला जाता है सिस, और अगर ओ एच और एच अपोजिट है तो उसको क्या बोला जाता है, ट्रांस, ठीक है। आर ग्रुप जो भी होगा उसके आधार पर इसका नाम दिया जाता है। आर ग्रुप जो भी एल्काइल है, एराइल है, उसके आधार पर इसका हम नाम देंगे। मान लो मिथाइल होता तो मिथाइल ऑक्सीम हो जाता है ना, तो इस तरीके से इनका नाम दिया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं हम। ये तो थी, ये तो थी डबल बॉन्ड वाले मॉलिक्यूल्स में। अब हम देखेंगे चक्रीय रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन केवल डबल बॉन्ड से ही तो नहीं होगी, चक्रीय संरचना में भी रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होती है ना। अगर चक्रीय हो तब भी हम रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन कर सकते हैं। तो अब हम देखेंगे चक्रीय संरचनाओं में, चक्रीय संरचनाओं को क्या बोलते हैं हम, चक्रीय संरचनाओं को बोलते हैं हम एली साइक्लिक। क्या बोलते हैं हम इनको, एलिसाइक्लिक बोलते हैं। तो अब हम देखेंगे एलिसाइक्लिक यौगिकों में ज्यामितीय समावयवता। एलिसाइक्लिक यौगिकों में ज्यामितीय समावयवता, यहाँ पर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म कैसी होगी। एलिसाइक्लिक का मतलब है चक्रीय यौगिक। रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन के लिए क्या होना चाहिए, या तो डबल बॉन्ड होना चाहिए या तो फिर चक्रीय यौगिक होना चाहिए। यानी कि अगर हमारे पास ऐसी रिंग उपस्थित हो, कौन सी रिंग है इसको सभी जानते होंगे, साइक्लोप्रोपेन रिंग है। तो ये जो रिंग है ये रिजिड होती है। अब यहाँ पर कोई भी कार्बन, ये तीनों जो कार्बन है, मान लो ये ऐसे है, ठीक है, ये एक नीचे वाला बॉन्ड ये है, तो कोई भी घूम नहीं सकता क्योंकि सारे क्या हैं, एक दूसरे के साथ बंधे हुए हैं। ये सारे कार्बन क्या हैं, एक दूसरे के साथ बंधे हुए हैं, तो इनमें से कोई भी मोशन नहीं कर सकता। इसका मतलब यहाँ पर पहली कंडीशन तो फॉलो हो रही है, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पर सिस्ट्रांस कैसे कहेंगे। तो सिस्ट्रांस होने के लिए यहाँ पर कंडीशन होती है, है ना, यहाँ पर होती है, इसको मैं बोलूँ वन टू सिस्ट्रांस बोलेंगे इसको। यहाँ पर सेम ग्रुप लगा दें, ठीक है, यहाँ पर एच लगा दें, ये हो गए हमारे दोनों ऊपर हो गए सेम ग्रुप, और ये हमने लगा दी अपोजिट ग्रुप। पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए हमारी, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन की है भाई, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन है, चक्रीय संरचना है। दूसरा, एक ही कार्बन पर क्या होने चाहिए, सेम ग्रुप नहीं होने चाहिए, सेम ग्रुप नहीं है, ठीक है। और अपोजिट कार्बन पर कम से कम कोई एक ग्रुप क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, बिल्कुल मौजूद है, या तो दो दो सेम है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम सिस ट्रांस बता सकते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये कैसा है, C S three C S three same side है, तो इसको बोलेंगे सिस। क्या बोलेंगे, सिस।
और इसका नाम क्या हो जाएगा, और कौन सा सिस है, वन, और इसको नाम दे दिया टू पोजीशन। हमेशा एडजेसेंट कार्बन पर होने चाहिए, ऐसा मत कर देना का के, ठीक है, हमेशा तो नहीं, अभी हम आगे एग्जांपल्स देखेंगे वहां पर बीच में कार्बन भी छूटेंगे, लेकिन हमें जिन कार्बन पर हम सिस ट्रांस बता रहे हैं उनकी पोजीशन को बताना पड़ेगा हमको, है ना। तो ये सिस तो हैं, लेकिन कैसे सिस हैं, वन टू सिस हैं, यानी वन टू पोजीशन पर ये सिस और ट्रांस बताया गया है। वन टू का मतलब क्या है कि पहली और दूसरे कार्बन की स्थितियों पर हमने बताया है सिस और ट्रांस। यहाँ पर तो नहीं बताया ना सिस ट्रांस, इस पोजीशन पर नहीं बताया, तो हमको पोजीशन बतानी पड़ेगी। वन टू सिस है, ये क्या कहलाएगा, वन टू सिस, और इसका नाम क्या है, साइक्लोप्रोपेन रिंग है, दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, तो ये नाम हो जाएगा डाई मिथाइल साइक्लोप्रोपेन। क्या कहलाएंगे इसको, वाई डाई मिथाइल साइक्लोप्रोपेन। अगर ऐसा हो C S three C S three group क्या हो, अपोजिट हो, एच एच अपोजिट हो, तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा वन टू ट्रांस। ये ट्रांस है, वो भी कैसा, वन टू ट्रांस है, और इसका नाम भी वही हो जाएगा डाई मिथाइल साइक्लोप्रोपेन, ठीक है। तो इस तरह से साइक्लोप्रोपेन रिंग में हम सिस ट्रांस बता सकते हैं। ज़रूरी नहीं है ऐसे हो, ये ऐसे भी हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं इन्हीं दोनों पोजीशंस पर हो, यहाँ पर भी हो सकते हैं। ये सी एस थ्री, ये सी एस थ्री, ये एच, ये एच, ठीक है। अब भी क्या है, C S three, C S three same side है, अब भी ये क्या कहलाएगा, वन टू सिस कहलाएगा। ऐसे ही अगर हम अपोजिट पे लगा दें, अपोजिट पर लगा दें, यहाँ सी एस थ्री है, यहाँ एच है, यहाँ एच है और यहाँ सी एस थ्री है। अब C S three, C S three कहाँ है, अपोजिट, ये अप है और ये क्या है, डाउन, तो ये क्या हो जाएगा, ट्रांस। कैसा, ये भी वन टू ट्रांस कहलाएगा, वन टू वन टू, तो वन टू वन टू। तो ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही मौजूद हो, ऐसे भी हो सकते हैं, हो सकता है यहाँ पर और यहाँ पर ग्रुप हो, लेकिन ये सारी सिस और ट्रांस कौन से कहलाएंगे, वन टू ही कहलाएंगे। ये किसकी कैटेगरी में आएंगे, वन टू की ही कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। तो वन टू ही कहलाएंगे। लेकिन अगर साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, ये तो अभी हमने थ्री मेंबर वाली रिंग ली है, अगर हमारे पास साइक्लोब्यूटेन हो, ये हो साइक्लोब्यूटेन, तो क्या यहाँ पर हम कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। चक्रीय संरचना है, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होगी, है ना। यहाँ पर हमने सेम ग्रुप लगा दिया, मान लो C S three H, C S three H, तो ये क्या होगा, सेम ग्रुप सेम साइड है, तो ये क्या कहलाएगा, वन टू सिस कहलाएगा, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, ये भी वही हो जाएगा, di methyl cyclobutane, di methyl cyclobutane, one two cis हो जाएगा। अगर ऐसा हो अगर ऐसा हो सी एस थ्री अप, अब यहाँ पर C S three down, H up H down. अब C S three C S three क्या है, ट्रांस है, तो ये भी क्या है, वन और टू पोजीशन पर है, तो ये भी क्या हो जाएगा, वन टू ट्रांस हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर वन टू अगर मैं यहाँ पर लगाऊँगी तो भी वन टू कहलाएगा, है ना, अगर ये ग्रुप यहाँ लगाऊँगी तो भी वन टू कहलाएगा। लेकिन अगर ऐसे लगाऊँ, यहाँ पर वन टू सिस और ट्रांस पोजिशन पॉसिबल है, और इसके अलावा मैं यहाँ लगा दूँ, यहाँ लगाऊँ और यहाँ लगाऊँ, ठीक है, ऐसे लगाऊँ, थोड़ा ऐसे बनाऊँ, अब यहाँ पर लगाऊँ C S three C S three H H, ठीक है, ये ऐसा है। अब ये कौन सी पोजीशन है, वन टू थ्री। अब ये सिस ट्रांस हो तो कहलाएगा, लेकिन कौन सा, वन थ्री। अब हम यहाँ देखें ये सी एस थ्री अप है, यहाँ पर भी सी एस थ्री क्या है, अप है, और अप अप क्या होते हैं, दोनों सिस होते हैं, तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा वन थ्री सिस। क्या कहलाएगा, वन थ्री सिस। ऐसे ही है, यहाँ पर अगर मैं ट्रांस पे लगा दूँ, सी एस थ्री अप है, लेकिन यहाँ सी एस थ्री को मैंने कहाँ लगा दिया, डाउन, एच डाउन है, यहाँ एच को लगा दिया अप, तो एच अप है, यहाँ पर एच डाउन है, सी एस थ्री अप है, यहाँ पर सी एस थ्री डाउन है, तो अपोजिट है, तो ये क्या कहलाएँगे, ये कहलाएँगे वन थ्री ट्रांस। क्या कहलाएँगे, वन थ्री ट्रांस। तो जो साइक्लोब्यूटेन होते हैं उसमें हम दो तरह के सिस ट्रांस कर सकते हैं, एक तो वन टू सिस ट्रांस और दूसरे वन थ्री सिस ट्रांस, जबकि साइक्लोप्रोपेन में केवल एक ही हो सकता है, वन टू सिस और ट्रांस हो सकता है। यहाँ पर वन टू सिस ट्रांस भी हो सकता है और वन थ्री सिस ट्रांस भी हो सकता है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। ले लीजिए स्क्रीनशॉट जल्दी से, चलते हैं फिर आगे। अगर पाँच सदस्य वाली वलय हो, पाँच सदस्य वाली वलय हो और ऐसा मौजूद हो, पाँच सदस्य वाली वलय है और ऐसे मौजूद हो, ठीक है, C S three C S three H H, तो ये क्या है, वन और टू पोजीशन है, तो ये क्या कहलाएँगे, वन टू सिस। ऐसे ही यहाँ पर क्या हो सकता है, दूसरा हो सकता है वन टू, मान लो सी एल लगा दिया, सी एल लगा दिया, एच एच, अब एक सी एल अप है, एक सी एल डाउन है, तो ये क्या हो गया, ट्रांस, तो ये क्या हो जाएँगे, वन टू ट्रांस हो जाएँगे। या चलो इसी को ले लेते हैं सी एस थ्री, अगले एग्जाम्पल में ले लेंगे उसको, सी एस थ्री। ये तो वन टू सिस था, ये वन टू ट्रांस है। क्या इसमें वन थ्री पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है, जब साइक्लोब्यूटेन में हो सकते हैं तो इसमें क्यों नहीं हो सकते।
यहाँ लगा दो, यहाँ लगा दो, यहाँ लगा दिया हमने सी एल, यहाँ लगा दिया एच, यहाँ लगा दिया सी एल, यहाँ लगा दिया एच, ठीक है। अब ये दोनों सी एल सी एल कहाँ है, ऊपर की साइड है, ये भी ऊपर है, ये भी ऊपर है, तो दोनों कहाँ पर हैं, सेम साइड पर हैं। एच एच कहाँ है, नीचे की साइड, दोनों एच एच क्या है, सेम साइड पर हैं। तो ये कौन सी पोजीशन है, वन टू थ्री, तो ये क्या कहलाएगा, वन थ्री सिस, और जैसे वन थ्री सिस होगा वैसे ही वन थ्री ट्रांस भी हो जाएगा भाई, वैसे ही वन थ्री ट्रांस भी हो जाएगा। सी एल अप होगा तो यहाँ पर सी एल कहाँ होगा, डाउन, एच डाउन था तो यहाँ पर एच क्या होगा, अप। अब यहाँ पर सी एल तो ऊपर था, अब यहाँ सी एल कहाँ है, नीचे, अपोजिट पहुंच गए है ना, और एच एच भी क्या हो गए, अपोजिट हो गए, तो ये क्या होगा, वन टू थ्री, तो ये कहलाएगा वन थ्री ट्रांस, ठीक है। अब आपका तो यहाँ तो वन फोर कर दोगे तुम तो, है ना, इतने होशियार हो तुम तो। अगर मैं ऐसे लगा दूं एच और सी एल तो तुम क्या कहोगे, वन टू थ्री फोर, ये तो वन फोर सिस ट्रांस हो गए। वन फोर नहीं है भैया, वन फोर नहीं है, वन टू थ्री, ये अभी भी क्या है, वन थ्री सिस ट्रांस ही है। तो चाहे मैं इस पोजीशन पर लगाऊं या इस पोजीशन पर लगाऊं, सिस ट्रांस जो बनेगा वो कौन सा बनेगा, वन थ्री ही बनेगा। ये अभी भी क्या है, वन थ्री, और सी एल सी एल अपोजिट है, इसलिए ये क्या है, ट्रांस। तो चाहे इस पोजीशन पर लगाऊं या इस पोजीशन पर लगाऊं, दोनों ही क्या कहलाएंगे, वन थ्री सिस और ट्रांस कहलाएंगे। ऐसे ही हम साइक्लोहेक्सेन में भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही हम किस में कर सकते हैं, साइक्लोहेक्सेन में भी कर सकते हैं। ऐसे ग्रुप लगे हुए हों, C S three, C S three, H और एच, तो वन और टू दोनों सेम ग्रुप सेम साइड, तो ये क्या कहलाएगा, वन टू सिस। कैसा कहलाएगा, वन टू सिस। लेकिन अगर ऐसे लगे हों, सी एस थ्री अप है, यहाँ तो एच हो सी एस थ्री के सामने, और यहाँ सी एस थ्री है, यहाँ पर एच हो, तो अब ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे वन टू ट्रांस, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं ये लगा दूं, ऐसे एक यहाँ लगाऊं, एक यहाँ लगाऊं, C S three, C S three, H H, तो ये वन टू थ्री, अब ये दोनों क्या कहलाएंगे, वन थ्री सिस, और वन थ्री सिस बनाया तो वन थ्री ट्रांस भी बन सकता है, ठीक है, वो आप बना लीजिएगा। अगर ऐसे हो ये वाली पोजीशन, तो अब यहाँ पर वन फोर कहलाएगी। अब ये यहाँ पर क्या कहलाएगी, वन फोर कहलाएगी, यानी सिक्स मेंबर रिंग में वन फोर होती है, वन टू थ्री फोर, चाहे तो यहाँ से गिने या फिर वन टू थ्री फोर, कहीं से भी काउंटिंग करें चौथे नंबर पे ही आएगा। तो ये वाली जो आइस सिस ट्रांस कहलाएगी ये कहलाएगी वन फोर सिस, क्या कहलाएगी, वन फोर सिस, ऐसे ही बनेगी वन फोर ट्रांस, ठीक है। तो जो थ्री मेंबर रिंग है उसमें केवल वन टू सिस ट्रांस होती है, फोर मेंबर में वन टू और वन थ्री सिस ट्रांस होती है, फाइव मेंबर में भी वन टू और वन थ्री सिस ट्रांस होती है, जबकि सिक्स मेंबर में वन टू वन थ्री और वन फोर सिस और ट्रांस हो सकते हैं। जल्दी से नोट कीजिए। तो इस तरह से आप सिस ट्रांस बता सकते हैं इनमें भी, ठीक है। सिस ट्रांस तो बता सकते हैं, साथ में पोजीशन भी बतानी पड़ेगी कि ये कैसे हैं, वन टू हैं, वन थ्री हैं या वन फोर हैं।
ठीक है, मिटा देते हैं। अगर फ्यूज्ड रिंग हो, फ्यूज्ड रिंग का मतलब होता है दो वलय आपस में जुड़ी हुई हों इस तरह से। अगर ऐसा सिस्टम हो, दोनों रिंग आपस में जुड़ी हुई हों और यहाँ पर हमको सिस ट्रांस बताना हो तो हम कैसे बताएँगे? तो क्या होगा, सिस ट्रांस बताने के लिए इस पोजीशन का यूज़ करेंगे जहाँ पर ये फ्यूज होती हैं रिंग, जहाँ पर फ्यूज होती है मतलब ये वाला कार्बन दोनों ही रिंग में, इस काउंट में, इस रिंग में भी काउंट होगा और इस रिंग में भी काउंट होगा, ये वाला कार्बन दोनों में ही काउंट होगा। तो ये जो रिंग है जहाँ पर फ्यूज हो रही होती हैं उस कार्बन पर हम ग्रुप लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लगा दिया हमने ग्रुप, ये एच लगा दिया, ये भी एच लगा दिया। अगर दोनों ग्रुप कैसे हैं, एबव the plane है, अप अप है, ठीक है, ये भी एबव the plane है, ये भी एबव the plane है, तो ये कहलाएगा सिस, ठीक है। कैसे बताएँगे सिस ट्रांस? यहाँ पर इस पोजीशन पर देखेंगे और किसी पोजीशन पर जाना नहीं है आपको, और किसी पोजीशन पर कोई भी ग्रुप चाहे कैसा भी लगाओ, हमें क्या देखना है, यहाँ देखना है, इस पोजीशन पर देखना है। अगर दोनों ग्रुप कैसे हैं, एबव the plane है, तो ये हो जाएगा सिस। अगर ये ऐसे हैं, ये क्या है, बिलो the plane, तो ये क्या हो जाएँगे, ट्रांस। क्या हो जाएँगे, ट्रांस, ठीक है। और जरूरी नहीं दोनों ग्रुप सेम हो, याद रखना ग्रुप का सेम होना जरूरी नहीं है, चाहे तो मैं हाइड्रोजन हटा देती हूँ यहाँ से, जरूरी नहीं कि दोनों हाइड्रोजन हाइड्रोजन हो, एक हाइड्रोजन हो सकता है, एक सी एस थ्री भी हो सकता है, एक हाइड्रोजन हो सकता है, एक क्लोरीन भी हो सकता है, एक क्लोरीन हो सकता है, एक सी एस थ्री भी हो सकता है, ठीक है। तो ग्रुप तो यहाँ पर कोई सा भी हो सकता है, यहाँ पर ग्रुप का सेम होना जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं कि ये दोनों ग्रुप सेम होंगे तभी हम सिस ट्रांस बताएँगे, उससे मतलब नहीं है। यहाँ पर पोजीशन से बताएँगे, यहाँ पर हम बॉन्ड की पोजीशन से बताएँगे। अगर दोनों ग्रुप एबव द प्लेन है, अगर दोनों ग्रुप एबव द प्लेन है, चाहे ग्रुप कोई से भी हो, तो ये कहलाएगी सिस। और अगर दोनों ग्रुप कैसे हैं, ट्रांस हैं, यानी एक एबव द प्लेन है और एक क्या है, बिलो द प्लेन है, एक प्लेन के ऊपर है और एक प्लेन के नीचे है, तो ऐसी कंडीशन में क्या कहलाएगी, ट्रांस। ग्रुप चाहे कोई भी हो। तो नोट कीजिए, इस तरह से हम बताते हैं फ्यूज्ड रिंग में सिस और ट्रांस, ठीक है। कभी-कभी हम इसको ऐसे भी दर्शा देते हैं, कहीं-कहीं आपको ऐसे भी देखने को मिलेगा, कंफ्यूज मत हो जाइएगा। यहाँ पर दोनों को सेम डॉट से दर्शाएँगे, दो डॉट बना दी, अगर ऐसा ना दिया, पोजीशन ना दी कि एबव है बिलो है, ऐसा बना दिया, दो डॉट दर्शा दी, तो इसका मतलब भी क्या होता है, इसका मतलब होता है सिस, ठीक है। इसको ऐसे भी दर्शा सकते हैं, कि एक तो डॉट है और एक खाली है, एक डॉट है और एक क्या है, खाली। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ट्रांस, ठीक है। तो सिस और ट्रांस ऐसे भी बताए जाते हैं। जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं हम ई जेड पर। ये तो थी सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म। इस तरह से हम सिस और ट्रांस को क्लासीफाई करेंगे। अब बारी है, मान लो हमको कोई ऐसा मॉलिक्यूल दे दिया जाए, अब हम देखेंगे ई जेड समावयवी, ठीक है। अगर कोई ऐसा दे दिया जाए, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड है, ठीक है, एक और हाइड्रोजन, एक लगा दिया आयोडीन, एक लगा दिया ब्रोमीन, एक लगा दिया क्लोरीन। अब आपसे पूछेंगे बताओ इसे सिस और ट्रांस कैसे बताओगे, तो क्या आप इसमें सिस ट्रांस बता सकते हो? इसको सिस ट्रांस बता सकते हो? नहीं बता सकते। तो जहाँ पर हम सिस ट्रांस नहीं बता सकते वहाँ पर हम किसका यूज़ करते हैं, ई जेड का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? फिर हम इसको किससे बताएंगे, ई और जेड से बताएंगे। और ई और जेड का मतलब वही होता है जो सिस और ट्रांस का होता है। तो अब हम देखने वाले हैं ई जेड ज्यामितीय समावयवता। अभी तो हमने देखी थी सिस ट्रांस ज्यामितीय समावयवता, अब हम देखेंगे ई जेड ज्यामितीय समावयवता। आसान है, जल्दी से समझ में आ जाएगी आपको। ई जेड समावयवता, यहाँ पर ई का मतलब होता है, तो यहाँ पर हम पहले लिख सकते हैं कब यूज करेंगे, तो जिन यौगिकों को सिस ट्रांस में, सिस ट्रांस में विभाजित नहीं किया जा सकता है उनके लिए, उनके लिए ई जेड संकेतन प्रयोग होते हैं। उनके लिए हम किसका यूज करते हैं, ई जेड का उपयोग करते हैं। ई, ई का मतलब होता है और जेड का मतलब, ई का मतलब होता है एंटोजन और जेड का मतलब होता है ज्यूसामेन, ठीक है। ई का मतलब क्या होता है, एंटीजिन, एंटीजिन का मतलब एनिमी, एनिमी का मतलब शत्रु। शत्रु कौन होते हैं? जो अपोजिट होते हैं। इसका मतलब हिंदी में क्या होता है? विपरीत। ई का मतलब क्या है? विपरीत। यानी कि ई को हम ट्रांस से कन, आ, आ, क्या कहते हैं, ट्रांस से रिलेट कर सकते हैं। ट्रांस में भी क्या होते हैं? विपरीत होते हैं। और ई का मतलब भी क्या होता है? विपरीत। तो ये ई जो होता है एक्चुअल में क्या है? ट्रांस है, है ना, ठीक है। जेड का मतलब होता है जूसामेन। क्या होता है? जूसामेन। जूसामेन का मतलब होता है सेम, मतलब कि समान। तो इसको हम रिलेट कर सकते हैं किसके साथ? सिस के साथ। तो सिस जो है, सिस, सिस में भी क्या होते हैं? सेम ग्रुप, समान साइड, सेम ग्रुप जो होते हैं वो एक ही ओर होते हैं, समान साइड होते हैं, तो इसलिए उसको सिस से निरूपित करते हैं। और यहाँ पर किससे निरूपित करेंगे? जब समान सेम और होंगे ग्रुप तो उसे किससे निरूपित करेंगे? यहाँ पर जेड से। और जब विपरीत और होंगे तो ई से निरूपित करेंगे। तो ई और जेड का मतलब होता है विपरीत और समान, ठीक है। अब यहाँ पर किसका यूज किया जाता है, यहाँ पर हम कैसे ई और जेड क्लासीफाई करेंगे? तो यहाँ पर जो हम ई जेड का यूज करते हैं वो सी I P rule पर आधारित होती है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह पद्धति सी I P नियम पर आधारित होती है। सी I P नियम क्या है भाई, किस पर आधारित है? सी I P नियम पर आधारित है। सी I P नियम क्या है? सी I P नियम हमने पढ़ा था जब हम आर एस नोमेनक्लेचर पढ़ रहे थे, तब हमने पढ़ा था सी का मतलब होता है चैन, आई का मतलब होता है इनगोल्ड, और पी का मतलब कौन है? प्रिलोग। कौन है? प्रिलोग। तो ये तीन साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या दिया था? अपना सी I P rule दिया था, जिससे हम किसके डिसाइड करते थे कि जो कार्बन से जो हमारा एसिमेट्रिक सेंटर है उससे जुड़े हुए जो समूह हैं उनकी प्रायोरिटी निर्धारित करते थे। क्या निर्धारित करते थे? उनकी प्रायोरिटी, कि किसको हम पहली प्रायिकता देंगे, किसको दूसरी, किसको तीसरी, किसको चौथी। तो यहाँ पर भी वही सारे रूल लगेंगे जो हमने वहाँ आर एस में लगाए थे, है ना। कैसे, कौन कौन से नियम है? पहला वन, पहला नियम क्या था? रूल वन, रूल वन क्या था कि जिसका परमाणु क्रमांक सबसे ज्यादा होगा, ठीक है, उसे पहली प्रायिकता देते हैं, है ना। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, वही पहला वाला रूल, जिसका परमाणु क्रमांक सबसे ज्यादा उसको पहली प्रायोरिटी नंबर वन, ठीक है। फिर बाकी के तीन में करेंगे, जिसका सबसे ज्यादा एटॉमिक नंबर दूसरे नंबर पर उसे दूसरा नंबर, फिर तीसरा नंबर, और सबसे कम जिसका परमाणु क्रमांक होगा उसको चौथी प्रायोरिटी देते हैं ना। वैसे ही यहाँ पर देंगे, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, वो हम देखेंगे। एक रूल तो यह था। रूल टू क्या था? रूल टू था कि यदि डबल बॉन्ड, यदि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित हैं, यदि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित हैं तो डबल बॉन्ड क्या हो जाता है, डबल बॉन्ड। चलते हैं, अभी हमने कुछ रूल्स देखे थे, ठीक है, ई और जेड के लिए कुछ रूल्स लिखे थे, सी I P rules, वो कोई नए रूल्स नहीं है, वो वही रूल्स थे जो हमने आर एस में लिखे थे। क्या रूल्स थे कि सबसे पहले एटॉमिक नंबर देखा जाता है, परमाणु क्रमांक, जिसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा उसको प्रायोरिटी सबसे पहले दी जाती है, है ना, और जिसका परमाणु क्रमांक सबसे कम उसको प्रायोरिटी दी जाती है बाद में, ठीक है। दूसरा रूल क्या था, अगर कभी ऐसा हो कि परमाणु क्रमांक सेम है, ठीक है, वही, वही याद करा रही हूँ आपको सी I P rule. अगर परमाणु क्रमांक सेम है तो फिर हम क्या करते हैं, तो अगर समभारिक ले लिया हम लोगों ने तो फिर एटॉमिक वेट देखते हैं, किसका एटॉमिक वेट ज़्यादा है उसको पहली प्रायोरिटी, जिसका कम है उसको दूसरी प्रायोरिटी। लेकिन अगर ऐसा हो कि डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है या ट्रिपल बॉन्ड जुड़ा हुआ है, तो हम जानते हैं ट्रिपल बॉन्ड और डबल बॉन्ड वाले जो एटम होते हैं वो या तो डुप्लीकेट होते हैं, डबल बॉन्ड है वो डुप्लीकेट होता है, ट्रिपल बॉन्ड क्या होता है, ट्रिप्लीकेट होता है, तो प्रायोरिटी उसी हिसाब से चेंज हो जाती है, बिल्कुल आर एस की तरह आपको प्रायोरिटी देनी है, वही रूल्स लगाने हैं एग्जैक्टली सेम। तो मैं बार बार क्या रिपीट करूँगी आपको, आपने पढ़े हुए हैं वहाँ पर आर एस में। और तीसरा रूल क्या था, तीसरा रूल ये था कि मान लो दोनों ही कार्बन कार्बन है, ठीक है, अब हम किसको प्रायोरिटी दें, दोनों ही कार्बन कार्बन है, अब पहली प्रायोरिटी किसको दें, दूसरी किसको दें, फिर हम क्या करते हैं आगे चलते हैं, है ना, उस कार्बन से और क्या क्या लगा हुआ है उस आधार पर हम आगे चलते हैं। फिर जिस पर परमाणु क्रमांक ज़्यादा वाले समूह लगे होते हैं उसको हम प्रायोरिटी पहले दे देते हैं और बाकी वाले को बाद की प्रायोरिटी देते हैं। तो इस तरह से हम प्रायोरिटी को डिसाइड करते हैं। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स लेके चलते हैं जिनके आधार पर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ई जेड क्या होते हैं, ठीक है। हमने ये एग्जाम्पल लिया था, कार्बन कार्बन के बीच था डबल बॉन्ड, ठीक है, यहाँ पर ग्रुप लगे हुए हैं, यहाँ लगा हुआ है ब्रोमीन, यहाँ क्लोरीन, यहाँ लगा हुआ है हाइड्रोजन, यहाँ लगा हुआ आयोडीन, ठीक है। अब हम लगाएंगे वही सी I P rule अपना, ई जेड बताना है, सिस ट्रांस तो नहीं बता सकते इसके अंदर, तो हम क्या बताएंगे, ई जेड बताएंगे, तो हमको क्या लगाना पड़ेगा, सी I P rule लगाना पड़ेगा, ठीक है, लगाते हैं भाई, लेकिन वन टू थ्री फोर में नहीं लगाएंगे, वन टू थ्री फोर देते थे ना वहाँ प्रायोरिटी, ऐसे यहाँ पर नहीं देंगे, यहाँ वन टू थ्री फोर नहीं करेंगे, यहाँ हम देखेंगे एक ही कार्बन पर कितने ग्रुप जुड़े हुए हैं। यहाँ एक कार्बन की बात की जाए तो एक कार्बन पर दो ग्रुप हैं, और दो ग्रुप हैं तो प्रायोरिटी भी केवल वन टू में जाएगी, थ्री फोर तो है ही नहीं, तो थ्री फोर किसको देंगे। ये वाले कार्बन की बात करें तो दो ग्रुप है तो इस पर भी अलग से प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, अलग कार्बन है तो प्रायोरिटी भी अलग से देनी पड़ेगी। ऐसा तो नहीं कि इसको वन टू दे दिया इधर थ्री फोर कर दिया, ऐसा नहीं करना है। कार्बन एक ही है तो एक ही कार्बन पर जो ग्रुप जुड़े हुए होंगे उनको प्रायोरिटी देनी है। जैसे इस कार्बन की बात करें तो ब्रोमीन है, क्लोरीन है, हम जानते हैं ब्रोमीन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा है तो पहली प्रायोरिटी इसको, क्लोरीन का कम है इसलिए इसको मिल गई क्या, ये पहला हो गया तो ये ऑब्वियस सी बात है क्या हो गया, दूसरा हो गया। अब इस कार्बन पर आएंगे, फिर से नई तरीके से डिसाइड करेंगे। अब यहाँ फिर से देखेंगे हाइड्रोजन और आयोडीन में किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा, आयोडीन की, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक क्या है, कम, तो इसको मिल गई दूसरी प्रायोरिटी। अब हम बताएंगे इसमें ई और जेड कैसे बताएंगे कि यदि समान प्रायिकता समूह एक और हो, एक और हो तो उसे बोलते हैं हम Z। एक और का मतलब सेम साइड पर हो, अगर same priority group same side पर हो तो उसको बोलेंगे Z। और यदि समान प्रायिकता समूह कैसे हो, विपरीत ओर हो तो उसे क्या बोलेंगे हम, ई बोलेंगे। तो उसको हम क्या बोलते हैं, ई बोलते हैं, है ना। तो हम कैसे देंगे कि प्रायोरिटी डिसाइड कर ली एक बार, उसके बाद हमें देखना है कि कौन से ग्रुप सेम साइड है। तो जैसे कि यहाँ पर देखें, जिनको वन वन प्रायोरिटी दी थी वो एक तरफ है, सेम साइड पर है, जिनको टू टू प्रायोरिटी दी है वो भी क्या है, सेम साइड है। तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा Z, है ना। अगर ऐसे हो, यहाँ आयोडीन है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ लगा दिया हमने ब्रोमीन और यहाँ लगा दी हमने क्लोरीन। अब फिर से दोबारा डिसाइड करना है, सबसे पहले क्या प्रायोरिटी देना है। इन दोनों में किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा, ब्रोमीन का, तो वन इसको मिल गई तो दूसरा नंबर मिला इसे। आयोडीन का ज़्यादा होता है तो पहला नंबर इसे मिला, इसको मिला कौन सा, दूसरा नंबर। अब देखते हैं, अब हम देखें जिसको वन वन मिला है वो कैसे हैं, विपरीत ओर हैं, जिनको टू टू मिला है वो कैसे हैं, विपरीत ओर हैं। तो जब समान प्रायिकता समूह विपरीत ओर हो, विपरीत ओर हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, ई। तो इस तरह से हम ई जेड नॉमेनक्लेचर करते हैं। आइए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं, ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, उनसे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अगर ऐसा हो सी डबल वन सी, ठीक है, अब इससे चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हों, जैसे एक जुड़ा हुआ हो, एक है ओ एच लेकिन ये अठारह वाला है, एक है ओ एच ये कौन सा है, सोलह वाला है, यहाँ पर जुड़ा हुआ है एक तो ले लिया हमने हाइड्रोजन और एक तरफ लगा हुआ है सी एच थ्री, ठीक है, एक लगा हुआ है सी एच थ्री। अब हम यहाँ पर सिस्ट्रांस बताने हैं, इसको सिस्ट्रांस तो नहीं कर सकते हम क्योंकि कोई भी ग्रुप सेम नहीं है। अब आप कह दो कि ओ एच ओ एच तो सेम है, अरे कहाँ सेम है, एक ऑक्सीजन सोलह है और एक ऑक्सीजन अठारह है, ये क्या है, समभारिक हैं, समभारिक हैं, तो यहाँ पर सिस्ट्रांस नहीं दे सकते हम। क्या बताएंगे यहाँ पर, ई और जेड बताएंगे, ठीक है। और ई और जेड के लिए हम क्या करना है, सी I P rule लगाना है, जिसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा उसको पहली प्रायोरिटी, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं किसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा, ऑब्वियसली बात है ऑक्सीजन का ज़्यादा होगा, पहली प्रायोरिटी, हाइड्रोजन का कम होगा तो इसको मिल गई दूसरी प्रायोरिटी। यहाँ पर ऑक्सीजन और इसमें देखें तो ये ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक ज़्यादा होता है तो पहली इसको मिल गई दूसरी। अब हम देखें तो सेम प्रायोरिटी वाले ग्रुप कहाँ है, अपोजिट साइड है, कैसे हैं, अपोजिट साइड, तो ये क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, ठीक है।
अगर ऐसा हो, एक तो है क्लोरीन और एक ले लिया क्लोरीन स्टार, मतलब एक तो क्लोरीन होता है, एक क्लोरीन और एक उसका आइसोटोप ले लिया। एक तरफ है हमारे पास ओ एच और एक तरफ है हमारे पास सी एच थ्री। अब यहाँ पर बताना है ई जेड, तो कैसे बताएंगे भाई, वही इसी कार्बन पर देखते हैं किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा, तो पहली प्रायोरिटी इसको मिल गई, दूसरी प्रायोरिटी। क्लोरीन और कार्बन में से किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा, क्लोरीन का, तो इसकी पहली प्रायोरिटी, इसको क्या मिलेगी, दूसरी प्रायोरिटी। अब हम देखें यहाँ पर भी क्या हो रहा है, हमें क्या दिख रहा है कि जो सेम प्रायोरिटी वाले ग्रुप है वो अपोजिट है, तो ये भी क्या कहलाएगा, ई। लेकिन अगर ऐसा हो, यहाँ लगाओ सी एल, यहाँ लगाओ ओ एच स्टार, यहाँ लगाओ ओ एच और यहाँ लगाओ सी एच थ्री। अब दें इन दोनों में देखेंगे, एक क्लोरीन है एक ऑक्सीजन, सीधी सी बात है क्लोरीन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा तो पहली प्रायोरिटी, ओ एच को मिलेगी दूसरी प्रायोरिटी। यहाँ पर ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा तो पहली प्रायोरिटी, सी एच थ्री को मिलेगी दूसरी प्रायोरिटी। अब यहाँ पर देखें तो सेम प्रायोरिटी वाले ग्रुप कहाँ है, सेम साइड पर है, सेम साइड पर है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, जेड, ये क्या हो जाएगा, जेड। तो इतने एग्जाम्पल्स इनफ हैं, आप आराम से ई जेड कर सकते हैं। और एग्जाम्पल्स देखते हैं, आगे चलते हैं, जल्दी से इसे नोट कीजिए, ठीक है। यहाँ और एग्जाम्पल्स की जरूरत नहीं, इतना इनफ है। तो ये था हमारा ई जेड और सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म। आज हमने जो खत्म किया वो ज्यामितीय समावयवता, इतना ही था ज्यामितीय समावयवता में, ठीक है। कैसे हम करेंगे, अगर आपको एक और एग्जाम्पल देखना है तो ऐसे देख सकते हैं। अगर ऐसा दे रखा हो, ये मिटा देती हूँ, ठीक है। अगर ऐसा दे रखा हो, यहाँ लगाओ सी एच थ्री, यहाँ लगाओ C double bond O H, यहाँ लगाओ एक तो एच है, एक लगाओ ब्रोमीन, ठीक है। अब यहाँ पर ई जेड कैसे करेंगे, वही सी I P rule लगाएंगे। पहले तो परमाणु क्रमांक देखेंगे, इसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा पहली प्रायोरिटी, इसको दूसरी प्रायोरिटी। अब यहाँ पर देखें कार्बन कार्बन, दोनों ही कार्बन कार्बन है, किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी नहीं डिसाइड कर सकते। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ और लगा हुआ है डबल बॉन्ड, और हम जानते हैं डबल बॉन्ड क्या हो जाता है, डुप्लीकेट। तो यहाँ पर जुड़ जाएगा कार्बन, इससे जुड़ जाएगा ऑक्सीजन। अब देखें ये जो कार्बन है, कार्बन कार्बन से तो डिसाइड नहीं कर सकते, तो अब हमको क्या करना पड़ेगा, कार्बन से आगे जाना पड़ेगा, यानी कार्बन पर क्या-क्या जुड़ा हुआ है ये देखना पड़ेगा। तो यहाँ देखें इस कार्बन पर दो ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन है, इस कार्बन पर क्या है, दो ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन है, जबकि इस कार्बन पर क्या है, तीनों हाइड्रोजन है। तो किसकी प्रायिकता ज़्यादा, ऑक्सीजन वाले की प्रायिकता ज़्यादा, तो इसको पहली प्रायोरिटी और इसको मिल जाएगी दूसरी प्रायोरिटी। तो यहाँ पर हमने सी I P का दूसरा रूल लगाया। तो इस तरह से हम सी I P के सारे रूल्स का यूज़ करके ई जेड को हम बता सकते हैं, ठीक है। तो अब हम देखें सेम प्रायोरिटी वाले सेम साइड है, तो ये क्या हो जाएगा, जेड, ठीक है, जेड। तो इस तरीके से हम ई जेड नॉमेनक्लेचर।
करते हैं। तो हमने सिस्ट्रांस ज्यामितीय समावयवता पूरी पढ़ ली, उसमें सिस्ट्रांस भी देख लिया कि कैसे हम सिस्ट्रांस करते हैं और ईजेड भी देख लिया कि कब हम ईजेड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये ज्यामितीय समावयवता आपकी खत्म। अब बची आपकी केवल संरूपण समावयवता, जिसमें लगेंगे आपके दो लेक्चर, उसके बाद एक और दो लेक्चर और ये यूनिट खत्म, ठीक है। अभी के लिए थैंक यू.